अगर आप भी ट्रेन से यात्रा करते हैं तो आपके लिए एक ज़रूरी और अच्छी जानकारी है। अब ट्रेनों में Reservation वाला झंझट खत्म हो गया है। दरअसल, कोरोना काल में railway ने ट्रेन के जनरल कोच में भी Reservation के साथ यात्रा करना अनिवार्य बना दिया था। अब ट्रेन के जनरल डब्बों में दोबारा से बिना Reservation के यात्रा की जा सकेगी। आपको बता दें कि कोविड के वक्त लॉकडाउन के कारण काफ़ी लंबे वक्त तक यात्री ट्रेनों का संचालन नहीं हो पाया था। बाद में railway की गतिविधि दोबारा शुरू होने पर सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने के लिए ट्रेनों के जनरल डब्बों में भी Reservation कराना अनिवार्य बना दिया था, जिस वजह से डेली यात्रा करने वाले यात्रियों को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था। यात्रियों को होने वाली समस्याओं के मद्देनज़र अब railway ने एक बार फिर से जनरल डब्बों में Reservation कराने की बाध्यता को खत्म कर दिया है। आपको बता दें कि railway के इस फैसले का फायदा यात्रियों के साथ साथ railway को भी हो रहा है। अब यात्री पहले की तरह स्टेशन पर जाकर खिड़की पर से जनरल टिकट लेकर यात्रा कर सकते हैं। आप जनरल टिकट खरीदने के लिए railway स्टेशन पर जाकर टिकट खिड़की या वेंडिंग मशीन से जनरल टिकट ले सकते हैं। इसके अलावा आप आईआरसीटीसी के यूटीएस मोबाइल ऐप से भी ट्रेन टिकट खरीद सकते हैं। साथ ही आपको जिस ट्रेन में सफ़र करना है उसका नाम बताकर ही टिकट खरीदें, क्योंकि अगर आपने पैसेंजर ट्रेन, एक्सप्रेस ट्रेन या मेल ट्रेन का टिकट लिया है और आप सुपर फास्ट ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं तो आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा और आप पर जुर्माना भी लग सकता है। तो आपने जाना कि ट्रेन से यात्रा करना बिल्कुल पहले जैसा हो गया है। अब सफ़र से ठीक पहले टिकट खरीद कर आप आराम से यात्रा कर सकते हैं। इसी तरह की इंटरेस्टिंग जानकारियों के लिए डी हब को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को भी लाइक करें। धन्यवाद।